आदमपुर उपचुनाव को लेकर कांग्रेसी उम्मीदवार जयप्रकाश ने कहा कि आज आदमपुर अपनी बदहाली पर आंसू बहा रहा है। आदमपुर विधानसभा क्षेत्र के लोग बड़ी मुश्किलों का सामना कर रहे हैं। इस उपचुनाव के जरिए आदमपुर में कांग्रेस इस इलाके की आजादी की लड़ाई लड़ रही है। आदमपुर में कांग्रेसी उम्मीदवार जयप्रकाश से खास बातचीत की total news bureau head doctor Mahesh Kumar ने दिखा रहे हैं।
आदमपुर के चुनावी रण में अब कांग्रेस उम्मीदवार जयप्रकाश वोटर्स के बीच पहुंचना शुरू हो चुके हैं। रूट प्रोग्राम यहां पर तैयार कर दिया गया। एक एक गांव तक जयप्रकाश खुद पहुंचने की कोशिश कर रहे हैं, ढानियों में पहुंचने की कोशिश कर रहे हैं। जेपी इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। कहा जा सकता है कि अब जो असली रंगत है वो सामने आने लगी है। आप खुद गांव-गांव पहुंचने शुरू हो चुके हैं। अभी तक जो है रणनीति यहाँ पर तैयार की जा रही थी, लेकिन अब ढाणी ढाणी तक पहुंचने की तैयारी, एक एक वोटर के दरवाजे पर दस्तक देने की तैयारी।
बिल्कुल, प्रजातंत्र में जो भी चुनाव लड़ता है उसने हर मतदाता के दरवाजे पे जाना चाहिए, तो हम जा रहे हैं।
लेकिन ये भी कहा जा रहा है कि ये जो उपचुनाव है दरअसल अहंकार के खिलाफ एक जंग के रूप में दीपेंद्र सिंह हुड्डा जिस तरीके से कह रहे थे, इस उपचुनाव के बाद बदलाव भी होगा और अहंकार भी टूटेगा।
ये सही बात है कि ये जो चुनाव है ये अहंकार को खत्म करना और आदमपुर की आजादी का ये लड़ाई है, क्योंकि 26 साल से आदमपुर के लोग जनता के साथ बहुत बड़ा अन्याय हुआ है। आदमपुर की जो बदहाली है, आदमपुर के जो अंदर जो लोगों को सूखा रुख मिला है, तो सूखे रुख के खिलाफ जनता ने एक निर्णय लिया है और उस निर्णय में हम सब लोग एक ही बात कहते हैं कि यहाँ से कांग्रेस पार्टी को, जयप्रकाश को जिताओ। दो काम एक दिन इकट्ठे होंगे, एक तो अहंकार टूटेगा, एक और आदमपुर की जनता को आजादी मिलेगी और आदमपुर की आवाज हरियाणा विधानसभा में उठेगी।
ये भी कहा जा रहा है कुलदीप बिश्नोई की तरफ से कि विकास जो भजनलाल के वक्त हुआ, ऐसा ही विकास अगर दोबारा चाहिए तो एक बार फिर से सरकार का हिस्सा वो बन जाए। सरकार में रहने के फायदे कुलदीप गिनवा रहे हैं।
<clears throat> देखिए, चौधरी भजनलाल आज इस धरती पर नहीं है, वो स्वर्ग सिधार गए स्वर्ग में, और जो इंसान स्वर्ग सिधार जाए तो उसके ऊपर चर्चा करना एक बेईमानी है। और मैं उन साथियों से भी कहना चाहूंगा, डायलॉग है कि बाप के नाम का सहारा कमजोर लोग लेते हैं। 26 साल से वो लोग राजनीति में, वो बताएं कि उन्होंने क्या किया है। 5 वर्ष तक कुलदीप बिश्नोई 2005 से लेकर के 2009 तक सरकार में रहा, कांग्रेस पार्टी में रहा। चाहे उन लोगों के आंखों में धूल झोंक दी कि मैंने कांग्रेस छोड़ दी, लेकिन वो कांग्रेस में रहा, 5 साल में क्या किया। और आज 1 वर्ष से 1.5 वर्ष से मनोहर लाल जी खुद ही कह रहे थे कि हमारे संपर्क में था ये कुलदीप बिश्नोई, तो भाजपा का साथ है। अरे तो सरकार कितनी बची है? मैं लोगों से कहना चाहूंगा कि सरकार 1 साल की बची है। 1 साल 2 महीने के बाद इस देश में, इस प्रदेश में चुनाव की बिसात बिछ जाएगी, क्योंकि अप्रैल 2024 में तो लोकसभा के साथ विधानसभा के चुनाव है। तो ये बताइए, 5 महीने में ये एक ईंट नहीं लगवा सका। हर रोज कहता है कि वे मैं 500 करोड़ रुपए मंजूर करा लिया। अरे 500 करोड़ रुपए मंजूर करा लिया कहाँ है? दूसरी बात, इसका निकम्मापन, निठल्लापन या लापरवाही। मैं आज ही ढाणी खासा से लेकर के ढाणी तक मैं देख के आया हूँ, इवन सहारनपुर तक लो लाइंग एरिया है, खेतों में पानी खड़ा है, उसमें तो आचार संहिता लागू नहीं होती, पानी तो निकलवाए लोगों का। आज बहुत सा इलाका, आदमपुर का इलाका, कोहली का इलाका, जिसमें खेतों में पानी है, लोगों को बड़ी चिंता है कि गेहूं की भी बिजाई भी शायद ना हो, ये फसल खराब होगी, अगले बिजाई, ये कुछ भी नहीं। बहुत छोटा काम था आदमपुर में। आप आदमपुर में जाइए, बदबू मारता आज भी। 4-4 महीने तक लोगों के घरों में खाना नहीं बना, गरीबों की बस्ती में पानी नहीं गया, गरीबों की बस्ती में बिजली नहीं गई। अगर लाइन पार की बात करोगे, जहां गरीब लोग बसते हैं, उनको कम से कम जो एमपी लड़ती, जो विधायक ने 5 करोड़ रुपए सालाना ग्रांट देती है, उनमें से एक पैसा खर्च इसने नहीं किया। और मुझे तो बड़ी तकलीफ है कि आज मैं सुबह खासा ढाणी में था, वो 5 किलोमीटर दोनों तरफ से पड़ता है, वहां पीने का पानी नहीं है। और कुलदीप बिश्नोई यहाँ से लोकसभा का सदस्य रहा है, कम से कम 5 करोड़ रुपए सालाना एक एमपी को मिलता है। अगर उस 5 करोड़ में से 50 लाख उस ढाणी के लिए लगा देता, हमारी कम से कम जो महिलाएं हैं 5-5 किलोमीटर से आजादी के 74 वर्ष के बाद जो बार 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 मनोहर लाल जी कहते थे हमने ये कर दिया वो कर दिया, मैं मनोहर लाल जी से भी कहना चाहूंगा कि मनोहर लाल जी, ऐसी ढाणियों की देखो जिसमें आज हरियाणा प्रदेश की 8 साल की आपकी सरकार के बाद पानी नहीं है।
आप ही की पार्टी के प्रदेशाध्यक्ष उदय भान तो ये कह रहे हैं कि 6 महीनों की सरकार बची है, 6 महीनों के बाद एक बार फिर से हरियाणा की सरकार बदलेगी।
ये भी बात सही है। उन्होंने इस बात पे कहते हैं कि जयप्रकाश विधानसभा में जाएगा, जब हरियाणा प्रदेश की जनता, हरियाणा प्रदेश के जनप्रतिनिधि ये समझ जाएंगे कि वे भारतीय जनता पार्टी तो डूबता हुआ जहाज है, तो इसलिए भारतीय जनता, जब आपको पता है जहाज डूबता है, स्टाफ तो निकल ही जाता है, चूहे भी भाग जाते हैं, तो भारतीय जनता पार्टी की सरकार डूबते हुए जहाज के समान है। भारतीय जनता पार्टी को छोड़ करके दिन प्रतिदिन हमारे साथी हमारे साथ आ रहे हैं और इसका जीता जागता उदाहरण है दो साथी दोनों, डोडी साहब और सोमवीर जी, ये भारतीय जनता पार्टी को भी छोड़ के आए हैं। तो ठीक कह रहे उदयभान जी, अगर भारतीय जनता पार्टी में दम होता और कुलदीप बिश्नोई को ये जनता स्वीकार करती तो ये साथी 200 लोगों 300 लोगों के सहित पार्टी छोड़ करके नहीं आते।
चलिए, साफ तौर से आत्मविश्वास से लबरेज यहाँ पर जयप्रकाश नजर आ रहे हैं और साफ ये बात कह रहे हैं कि चुनाव में जीत उनकी निश्चित है और जनता का साथ यूं ही आगे भी उनके साथ बना रहेगा। सहयोगी कमल के साथ doctor Mahesh Kumar, total news, Adampur, Hisar.